Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 11.2 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। DL and BM are the heights on sides AB and AD respectively of parallelogram ABCD। Figure 11.24 book के अंदर है, एग्जैक्टली यही फिगर है। यहाँ पे AB के ऊपर DL height पड़ी हुई है और AD के ऊपर BM ये हाइट है। If the area of the parallelogram is 1470 centimetre square, अगर इस पैरेललोग्राम का एरिया 1470 सेंटीमीटर स्क्वायर है, AB is equal to 35 centimetre है, ये AB 35 centimetre है, and AD is equal to 49 centimetre और AD की लेंथ 49 सेंटीमीटर है। Find the length of BM and DL। तो BM की लेंथ यानी ये जो परपेंडिकुलर पड़ा हुआ है ये वाली लेंथ निकालनी है, एंड DL, और ये जो DL perpendicular पड़ा हुआ है साइड AB के ऊपर, इसकी लेंथ आपको निकालनी है। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। देखिए हमें दे रखा है area of parallelogram. Area of parallelogram होता है बेस इनटू हाइट। अब पैरेललोग्राम के दो बेस होते हैं और उनके ऊपर फिर उसके हिसाब से हाइट होती है। ए बी अगर बेस लेते हैं तो DL height है तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम आ जाएगा। अगर AD को बेस लेते हैं तो ये जो BM है ये हाइट हो जाएगी तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम आ जाएगा। अब पैरेललोग्राम तो क्योंकि एक ही है, हम ये बेस ले ये हाइट ले तभी भी एरिया वही आएगा, ये वाला बेस ले और ये हाइट ले तभी भी एरिया सेम ही आएगा, और एरिया हमें दे ही रखा है 1470 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो बारी बारी से हम इनके पेयर्स को लेंगे, बेस इनटू हाइट को, और उनके जो ये रेस्पेक्टिव हाइट्स है ना इन्हें हम फाइंड कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम 1470 सेंटीमीटर दे रखा है, तो पहले मैं AB को और DL को ये ले लेता हूं। AB यहाँ पे बेस है और DL इसकी हाइट है, तो बेस इंटू हाइट हो गया है एरिया, ये बराबर 1470 के। AB की वैल्यू बुक में दे रखी है 35 सेंटीमीटर और DL हमें निकालना है, ये 1470 के बराबर हो गया। ये इक्वेशन बन गई सिंपल सी। यहां पे हमें DL की वैल्यू निकालनी है तो 1470 अपनी तरफ ही रहेगा, DL के पास 35 मल्टीप्लाई में है तो दूसरी तरफ आके ये डिवाइड हो जाएगा। बस इसे डिवाइड करते ही हमारा आंसर आ जाएगा। डिवाइड कर लेते हैं, यहाँ पे 1470 को डिवाइड कर लेते हैं 35 से, तो 35 फोर ज़ार 140 होता है, माइनस करके 7 आ गया, ऊपर से 0 उतर गया, 35 टू ज़ार होता है 70, तो पूरा चला गया। तो DL की जो वैल्यू आई है ये हो गई है 42, और ये हाइट है, सेंटीमीटर में क्वेश्चन चल रहा है, तो DL 42 centimetre.
तो एक चीज तो हमने निकाल ली है डीएल, अभी हमें बी एम भी निकालनी है, वो भी सेम इसी तरह से निकालेंगे। क्या होगा इस बार कि हम एडी को बेस लेंगे और बी एम को हम हाइट लेंगे। तो एडी बेस हुआ, तो इस बेस के ऊपर जो हाइट है वो बी एम है, इंटू बी एम। तो बेस इंटू हाइट हो गया है एरिया, एरिया हमें गिवन है 1470। वैल्यू पुट करते हैं, एडी की जगह 49 है और बी एम हमें निकालना है और ये बराबर होगा 1470 के। तो बन गई इक्वेशन सेम टू सेम, बिल्कुल इसी तरह से बन गई है। हमें बी एम की वैल्यू निकालनी है, बी एम को अकेला छोड़ देंगे और यहाँ 1470 के पास ये जो 49 है डिवाइड में आ जाएगा। अब इसे डिवाइड कर लेते हैं, 1470 को 49 से डिवाइड करते हैं तो 49 3 पे जाता है ये पूरा पूरा 147। ऊपर से हमने 0 उतारा, ये माइनस हो गया तो पूरा 0 ही बन गया, ऊपर से 0 उतारा तो 49 से छोटा है 0 तो 0 का ही यहाँ पे टेबल चलेगा। 49 जीरो जार 0 पूरा हो गया सवाल, 30 आ गया है तो बीएम की वैल्यू यहाँ पे 30 आ जाएगी। सेंटीमीटर में क्वेश्चन चल रहा है तो सेंटीमीटर, तो दोनों निकाल लिए हमने, डीएल भी निकाल लिया है और बीएम भी निकाल लिया है, क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही, नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।